अपनी आँखों से इतिहास बनते देखिए चांद के जिस हिस्से पर कोई नहीं पहुँच पाया वहाँ अब भारत पहुँच गया है चांद के जिस तुकड़े को अभी तक किसी नहीं देखा उसी इसरों ने दुनिया को साक्षाथ दिखा दिया है ये मुम्किम हो सका है चंद्रयांत्री के चांद के दक्षनी धूपर सौफ्ट लैंडिंग से चंदा मामा बहुत दूर के हैं अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहां करेंगे चंदा मामा बस एक टूर के हैं अत्वट और विश्वसनी और कलपनी चंद्रमा के दक्षनी धूपर सौफ्ट लैंडिंग करने वाला भारत दूनिया का पहला देश पंगया है चंद्रमा के दक्षनी धूपर भारत की अमिट छाप छोड़कर भारत का चंद्रयान थी ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है चंद्रमा के उस दक्षनी धूपर पुदर कर उसकी दीदार करने का सपना ऐसे तो दुनिया के सभी बड़े बड़े देश देख रहे थे लेकिन जीत का सहरा भारत के से सचा है भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी धूपर पहुंचा है जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिठक बदल जाएंगे कथानक भी बदल जाएंगे और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी इसरो के मिशन कंट्रोल रूम में तालियों की गड़गड़ा हट के बीच चंद्रयान 3 का लैंडर विक्रम चांद के दक्षिनी दूपर उतर गया है इसरो के मुताबिक चंद्रयान 3 के तीम एहम मकसद है पहला, विक्रम लेंडर की चांद के दक्षणी सता पर सुरक्षद और सौफ्ट लेंडिंग दूसरा, प्रग्यान रोर को चांद की सता पर चला कर दिखाना तीसरा, वैक्यानिक परीक्षण करना चांद के दक्षणी ध्रो की धर्ती पर दस्तक देना ये एक ऐसा प्रोजेक्ट था जिसे ना तो अमेरिका का नासा पूरा कर सका ना योरोपियन यूनियन के स्पेस एजेंसी कर पाई चीन तो सिर्फ सपना ही देखता रह गया रूस का सफर आखिरी मुकाम से पहले धडाम हो गया लेकिन भारत का चंद्रमिशन अब विश्व विजई अभियान बनकर सामने आया है धरती से 3,84,000 किलोमीटर की दूरी तैकर के चंद्रयान ध्री का लेंडर विक्राव चांद के उस दक्ष्णित्रो पर पहुँच गया है अम्रत काल की प्रथम प्रभा में सभल ता कि ये अम्रत भर्षा हुई है हमने धर्ती पर संकल पलिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा इंडिया इस नाव अन दे मून आज हम अंतरिक्ष में मय भारती नई उडान के साक्षी बने नासा का दावा है कि चांद के दक्षणी द्रो पर बर्थ है कई तरह के प्राक्रितिक संसाधन भी हो सकते हैं लेकिन दोनिया अब तक हकीकत से वाकिफ नहीं है लेकिन अब विक्रम लेंडर के साथ गया प्रग्यान रोवर इसे मुम्किन करतेगा प्रग्यान रोवर और विक्रम लेंडर 14 दिनों तक चांद के दक्षणी द्रो के हर रहसे से परदा उठाएंगे नासा का मानना है कि चांद के दक्षनी द्रू का बड़ा हिस्सा ऐसा है जहां सूरज की किरने नहीं पड़ती चांद के इस हिस्से में बड़े बड़े गड़े हैं जिसे अंतरिक्ष विज्ञान की भाशा में क्रेटर कहा जाता है ज्यादा तर गड़े ऐसे हैं जहां अर्बू साल से अंधेरा है नासा के मुताबिक गुप अंधेरे के बीच यहां बर्फ ही बर्फ जमा हो सकती है चांद के दक्षणी धुरू पर जमी बर्फ का विचलेशन अब चंद्रयान 3 के विक्रम ब्लैंडर के साथ गया प्रग्यान रोवर करने वाला है प्रग्यान रोवर APXS से लैस है APXS यानि अल्फा पार्टिगल एक्सरे एस्पेक्ट्रो मीटर APXS चंद्रमा की सथा की मौलिक संग्रचना की जानकारी जोटाएगा ये चांद की सथा पर केमिकल और मिनरल का अध्यान करेगा वो चंद्रमा के दक्षणी धुरू की सथा की रासाइनिक संग्रचना का पता लगाएगा वहीं रोवर में लगा लिप्स यानि लेजर इंड्यूस ब्रेक्डाउन इस्पेक्ट्रो इस्पोप लैंडिंग साइट के आसपास की चांद की मिट्टी और चटानों में मैगनिशियम और ऐहुमीनियम जैसे रासाइनिक तत्व में किस अनुपात में मौजूद है इसका व्यश्वलेशन करेगा रोवर जो तेटा एकठा व करेगा उसे लैंडर के पास भेज़ेगा लैंडर उसे प्रपल्शन मौद्डिूल के पास भेज़ेगा प्रोपेल्शन मोड्यूल में S-Band Transponder भी लगा है जिसका सीधा संपर्ग Indian Deep Space Network के पास रहेगा यानि जो सिखनल लैंडर रोवर से मिलेगा उसे S-Band Transponder भारत को ठेजेगा रग्यान के काम की शुरुवाक लेजर बीम के साथ होगी लेजर बीम की मदद से रोवर चंद्रमा की सदके एक दुखड़े को पिखला देगा इस प्रक्रिया में मौके से जो गैसे निकलेंगी रोवर उन गैसों का विश्टेशन करेगा अंदाजा ये भी है कि शांद के दक्षुनित रूपर अर्बू सालों से पानी वर्फ के गूप में जमा हो सकता है अगर चंद्रयान थ्री के रोवर ने इसके पुष्टी कर दी तो चंद्रमा पर जीवन की संभावनाओं से जुड़े सठीक संकेत मिल सकते हैं अगर संकेत साकारात्मक्र है तो चांद पर इंसानों की वस्ती वसाने का सपना भी साकार हो सकता है बड़ा सवाल है चांद पर कैसे वसेगी इंसानों की वस्ती चांद पर वसे शहर का नजारा कैसा देखेगा क्या चान्द की जमीन पर भी धर्थी जैसे फसल लहराएगी? क्या चान्द की धर्थी पर खेती मुम्किन है? फिक्यान कहता है कि चान्द पर अभी इनसानों के रहने लायक वाता वरण नहीं है लेकिन नासा का कहना है कि आने वाले वक्त में चंद्रमा की धर्ती को रहने लायक बनाया जा सकता है लेकिन दावे के मुताबिर चांद पर बसने वाली बस्ती नहीं होगी सस्ती अंतरिक्ष में चंद्रमा धर्ती का सबसे करीबी पडोसी पिंद है पिछले 6 दशकों में इंसानों ने 100 से भी अधिक मून मिशन को अंजाम दिया है सभी मिशन को काम्याबी नहीं मिली लेकिन इन मिशन में चांग को सबसी जादा खुजा जाने वाला स्थान बना दिया और अब चंद्रमा पर जीवन की संभावनाओं की तलाश हो रही है अभी तक चंद्रमा से जोड़ी कई हैरान कर देने वाली जानकारियां सामने आई है दावा किया जाता है कि चंद्रमा की मिट्टी में कई तरके खनीच है चांड की सदर पर पानी होने के भी सबूत मिल चुके हैं वेग्यानिकों का मानना है कि चांड पर जीवन के सबूत दी मिल सकते हैं संभावना जताई जा रही है कि भविश्य में चंड्रमापर मानोबस्ती वसाने का सपना पूरा हो सकता है लेकिन ये काम इतना भी आसान नहीं है जंद्रमा पर इंसान के कदम भले ही साल 1970 में पढ़ गए हूँ लेकिन कड़वी सचाई ये भी है कि 1972 की बाद से किसी भी अंतरिक शियात्री ने चान पर कदम नहीं रखा जब से इंसान ने चान पर कदम रखा है तभी से वहां इंसानी बस्ती बसाने की चर्चा चल रही है 1972 से अभी तक 51 सालों में कई मून मिशन भीजे गए और उससे जो जानकारी हसिल हुई उसके बाद से अब चान पर मानो बस्ती का सपना जल्ड आसान हो सकता है लेकिन ये बहुत अधिक खर्चीला भी हो सकता है क्योंकि अगर चंग्रमा पर कॉलोनी शुरू करने के लिए धर्दी से सामान भेजने होंगे तो ये काफी मेंगा साबित होगा एक अनुवान के मुताबिक सिर्फ सौ लोगों के लिए चान पर जरूरी सामान भेजने के लिए करीब सवाल लाख करोड रोपे का खर्चाएगा ऐसे में अगर चान पर इनसान को रहने लाइक बस्ती वसानी है तो सबसे पहले रोटी, कपड़ा और मकान जैसे बुनियादी जरूर्तों को पूरा करना होगा जिसमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए पान, पेट भरने के लिए खाना, हवा के दबाव से लैस रहने लाइक जगन और रोशनी के लिए विजली जरूरी होगी दाबा है कि इनमें से ज्यादा तर जरूरतों को चांद से ही पूरा किया जा सकता है चंद्रियान वन की मदद से चांद पर पानी होने की पुष्टी हो चुकी है पानी की खोज के बाद इस रो अब चांद पर जमी बर्फ का विशलेशन करने में जोटा है चांद की सेता की बनावट को समझने में लगा है नासा के मताबिक चांद के दक्षणी धुरू पर बर्फ है बर्फ के साथ साथ वहां दूसरे प्राक्रितिक संसाधन भी हो सकते है साल 1998 में नासा ने मून मिशन के तहट की बताया था कि दक्षणी धुरू पर हाइडरोजन है नासा का दावा है कि अधिक मात्रा में हैड्रोजन होने की वज़े से वहां बर्फ होने की संभावना है इसके अलाबा चांद के दक्षणी दूपर बड़े पढ़े पहाड और कई गट्टे हैं ज्यादा तर गट्टे ऐसे हैं जहां अर्बों साल से अंधेरा है अमेरिका के नासा के मुताबिक घुप अंधेरे के बीच यहां बर्फ का जमाव हो सकता है अंदाजा ये भी है कि चांद के दक्षणी दूपर अर्बों सालों से पानी बर्फ के रूप में जमाव हो सकता है अगर चंद्रयान 3 कालेंडर और रोर चांद पर बर्फ की मौजूद्गी की पुष्टी कर देते हैं तो वहां मानोबस्ती बसाने की संभावना और बढ़ जाएगी हलाकि इससे पहले भी चंद्रमा की सदर पर पानी होने के संकेत मिले थे चांद के चाया में रहने वाले हिस्से में पानी के होने के संकेत मिल चुके हैं वैज्यानिकों को चांद के उस हिस्से में पानी होने के साक्ष भी मिले हैं जहां सूर्य का सीधा प्रकाश पढ़ता है ऐसे में अगर चंद्रयान 3 चांद के दक्षनी धूपत बर्याप्त बर्फ होने की पुष्टी कर देता है दो एक के अनुपात में मौझूद होता है यानि पानी के एक अडू को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तोड़ा जा सकता है ह2O equals H2 plus O2 यानि पानी की मौझूदगी में चांद पर सांस लेने के लिए ऑक्सीजन बनाना आसान है वहीं पानी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग करके इंधन के तोड़ पर इस्तिमाल कर सकेंगे साथ ही साथ पानी से चान पर बिजली भी तयार की जा सकती है साफ है चान पर मौझूद पानी कई समस्याओं का समधान हो सकता है पानी के इस्तिमाल से सचाई के लिए खीती का काम भी आसान किया जा सकता है क्योंकि चांद पर इंसानों की वस्ती को लेकर रिसर्च कर रहे वैग्यानिकों को तब बड़ी काम्याभी मिली थी जब चांद की मिट्टी में पौधे उगाये गए अपोलो 11 मिशन के दौराद करीब 22 किलो सामान चंद्रमा से लाया गया था इसमें तक्रीबन 50 चांद के चट्टानों के तुक्रे और चांद की मिट्टी शामिल थी शोद करताओं को इस बात का बिलकुल भी अंदाजा नहीं था कि चांद की धूल भरी मिट्टी में कुछ ओग भी सकता है या नहीं उन्होंने इसे एक प्रयोग के तौर पर लिया कि अगर अगली पीडी में कोई चांद पर जाता है तो वहां पर कुछ उगा सकता है जो नतीजे सामने आए उसने वैज्ञानिकों को चौगा दिया ऐसे में अगर चांद के दक्षणी धूल पर परयाप्त मात्रा में पानी नहीं मिलता तो चांद पर बस्ती बसाने का सपना अधर में लटक सकता है यानि चांद पर सस्ती बस्ती बसाने में चंद्रयान फ्री बहुत बड़ा रोल ने भाने बाला है जिसकी शुरवात चंद्रमा के दक्षणी धूल पर भारत के धमा के इधार दस्तक के साथ हो चुकी है